आप सभी साथियों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। SSC GD constable भर्ती 2018 में सेकंड लिस्ट का इंतज़ार कर रहे हैं यदि आप सभी लोग, तो आप सभी के लिए एक बड़ी खबर आ चुकी है। सबसे पहले तो मैं आप सभी को यह एक बात बताना चाहता हूं कि यह वीडियो मात्र उन्हीं के लिए है जिनका SSC GD constable भर्ती 2018 की फाइनल मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आया है। सो प्लीज़ यदि आपका नाम आ चुका है तो आप इस वीडियो को छोड़कर अभी जा सकते हैं, क्योंकि इस वीडियो में उन्हीं के बारे में बताया गया है जिनका SSC GD constable भर्ती 2018 में फाइनल मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आया है, उनके सेकंड लिस्ट के बारे में। तो एक एक करके बताएंगे, या तो आप सभी लोग प्लीज़ वीडियो के अंत तक बने रहना ताकि पूरी पूरी जानकारी आपको मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, हमें न्याय चाहिए SSC GD 2018 पचपन हज़ार स्टूडेंट रीट्वीटेड। और आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे SSC GD 56 के वॉइस इस फ्रेंड्स लड़की ने, यानी कि ये जो अभ्यर्थी है, इन्होंने यहाँ पर ये लिखा है एक फ्रेंड्स पत्र। और इस पत्र में क्या है, इस पत्र को आपको दिखाएं तो देखिए, हम आपके सेकंड लिस्ट के बारे में भी डिस्कस करेंगे, इसलिए आप वीडियो के अंत तक बने रहना ताकि पूरी पूरी जानकारी आपको मिल सके। हम आपके सेकंड लिस्ट के बारे में तथा आपका जो भी डाउट्स है एक एक करके क्लियर करने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे, इसलिए गाइस आप प्लीज़ वीडियो के अंत तक बने रहना। तो यहाँ पर आप देखिए SSC GD 2018 voice against injustice. तो यहाँ पर देखिए, मैं SSC GD 2018 की उम्मीदवार बताना चाहती हूँ कि मैंने भर्ती के सभी चरणों यानी कि written test, physical test and medical test को पास किया है, फिर भी अंतिम चयन सूची से बाहर कर दिया गया। योग्य होते हुए भी तीन साल के लंबे इंतजार के बाद हमारे फौजी बनने का सपना तोड़ दिया गया। SSC GD 2018 के तहत बासठ हज़ार दो सौ दस पदों पर रिक्तियां निकाली गई थीं, फिर भी सिर्फ चौवन हज़ार को ही अंतिम सूची में चयनित किया गया। माननीय नित्यानंद राम राय जी ने यहाँ पर देखिए, जो नित्यानंद राय जी ने संसद में बयान दिया था कि पैरामिलिट्री फोर्सेस में एक लाख ग्यारह हज़ार पदों पर रिक्तियाँ हैं, जबकि पैरामिलिट्री में जाने की योग्यता रखने वाले उम्मीदवार एक लाख नौ हज़ार हैं। फिर क्यों सरकार ने एसएससी बोर्ड ने हमारा देश सेवा करने का सपना तोड़ दिया? मेरिट बढ़ाने के सहारे हमें बाहर किया गया, जबकि हमें वह सभी योग्यताएं हैं जो अर्धसैनिक में भर्ती होने के लिए होनी चाहिए। और वैसे भी 2018 में सभी राज्यों में कम से कम स्टेट पुलिस की भर्ती ज्वाइनिंग तक यानी कि कंप्लीट हो चुकी है। SSC GD 2018 के 40 से 60 परसेंट उम्मीदवार स्टेट पुलिस में जा चुके हैं। अतः जो चौवन हज़ार चयनित हुए हैं वो ज्वाइनिंग के समय मुश्किल से तीस हज़ार उपस्थित रहेंगे। और यह बात बिल्कुल इन्होंने सही बताई है कि ज्वाइनिंग के समय लगभग तीस हज़ार उपस्थित रहेंगे। ऐसा क्यों? तो देखिएगा इस मैं अपने यूपी का हूँ, आपको बता दूँ मैं यूपी का हूँ और यूपी में ही फ्रेंड्स जो यूपी पे उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ भर्ती निकली थी उसमें भी फ्रेंड्स कई सारे कैंडिडेट जा चुके हैं। मैं आपको बता दूं कि हमारे यहाँ ही लगभग चार कैंडिडेट्स थे फ्रेंड्स, हमारे यहाँ चार कैंडिडेट्स थे जो किसमें थे, वह थे SSC GD 2018 के उम्मीदवार। और ssc_gd 2018 के उम्मीदवार में केवल और केवल एक जाने वाले हैं, केवल और केवल एक ही कैंडिडेट जाने वाले हैं। उसमें से तीन कैंडिडेट्स जो हैं वह यूपीपी उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ ज्वाइन कर चुके हैं। तो अब देखिए हमारे यहाँ ये तीन फ्रेंड्स नहीं जाएंगे तो आपके यहाँ भी ऐसा होगा। मैं ये नहीं कहता हूँ कि हमारे यहाँ तीन नहीं तो आपके भी यहाँ ऐसे होगा, लेकिन हाँ ये बात बिल्कुल सही है कि लगभग अगर चौवन हज़ार चयनित हुए हैं तो उसमें तीस हज़ार ही कैंडिडेट्स उपस्थित हो सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं होंगे। और सेकंड लिस्ट आने के पूरे पूरे चांस है, लेकिन आने के चांस हैं तो कब तक आएंगे इसके बारे में आपको अभी डिस्कस करके बताएंगे, इसलिए आप अंत तक बने रहना। और यहाँ पर आप देखिए फिर लिखा है इस तरह अगर सभी योग्य उम्मीदवारों एक लाख नौ हज़ार को ज्वाइनिंग दे दी जाए तो भी ज्वाइनिंग में उपस्थित रहने वाले उम्मीदवार मुश्किल से साठ हज़ार ही हो पाएंगे। यानी कि अगर एक लाख नौ हज़ार को भी ज्वाइनिंग दे दी जाए तो साठ हज़ार से भी अधिक कैंडिडेट्स ज्वाइन नहीं हो, मतलब वहाँ पर पहुँच, उपस्थित नहीं हो पाएंगे, जिससे ssc_gd 2018 की न्यू वैकेंसी पर भी कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। मतलब जो न्यू वैकेंसी आने वाली है 25 मार्च को इसका नोटिफिकेशन आने वाला है, उस पर भी कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा अगर सभी को इसकी फ्रंट से दे दी जाए, मतलब ज्वाइनिंग दे दी जाए। इस तरह सभी मेडिकल फिट एक लाख नौ हज़ार को ज्वाइनिंग देने का फैसला सभी के हित में होगा, हमारा सपना पूरा हो जाएगा और सरकार का खर्चा बचेगा। जय हिंद। ये लिखा गया था किसके द्वारा, तो मैंने आपको अभी आगे दिखाया, इस लड़की के द्वारा ये फ्रेंड्स लिखा गया था, इस लड़की के द्वारा ही यहाँ पर ये लेटर लिखा गया। और यह लेटर कहाँ पर ट्वीट किया गया, तो यह ट्वीट किया गया था ट्विटर पर। ट्विटर पर ट्वीट करने के बाद ही फ्रेंड्स ये कुछ राय हो सकता है हम सभी को मिल सके इसके बारे में कुछ भी फ्रेंड्स जो फ्रेंड्स मतलब आश्वासन है वो मिल सकता है। और यहाँ पर आप जरा देखिए ssc_gd 2018 सिंटू कुमारी ने लिखा है, मौर्य सम्राट चाहे खुद को खाना या ढंग के कपड़े में ना मिले लेकिन पूरे देश को खाना खिलाता है वो है एक किसान। चाहे खुद सुरक्षित हो या ना हो लेकिन पूरे देश को सुरक्षित रखता है वो है एक जवान, लेकिन इस बार दोनों परेशान। यह बात बिल्कुल और हंड्रेड परसेंट सही इन्होंने कही है। यह बात बिल्कुल और हंड्रेड परसेंट सही कही है कि इस बार दोनों परेशान है। क्यों? क्योंकि ssc_gd 2018 की जो मेडिकल फिट कैंडिडेट हैं उनका सिलेक्शन नहीं हुआ और जो देश के किसान हैं उन सभी को अब न्याय नहीं मिल रहा है। आप सभी को पता है देश के किसान के साथ कैसा अन्याय किया जा रहा है। गाइस आपको बता दें कि ssc_gd 2018 के all medical fit candidate joining के बारे में कोई भी अपडेट्स आती है तो आपको टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन मिला करेगी। और सेकंड लिस्ट के बारे में आपको बता दें कि सेकंड लिस्ट आपकी कब तक आएगी, तो देखिए गाइस सेकंड लिस्ट आने के बात करे जाए तो अप्रैल के बाद। अब बताइए मुझे कि क्या आप अप्रैल तक इंतज़ार करने के लिए सहमत हैं? मेरे हिसाब से तो आप सभी को यही राय होगा कि अप्रैल तक क्या, मैंने तीन साल इंतज़ार किया, क्या तीन साल अभी भी एसएससी को कम है?
तीन साल इंतज़ार करने के बाद भी अभी अप्रैल तक इंतज़ार करने की बात की जा रही है। हाँ, सेकंड लिस्ट आएगी, यह बात बिल्कुल हंड्रेड परसेंट तय हो चुकी है, लेकिन यदि आप सभी का साथ मिलेगा तो बहुत जल्द आएगी। आप सभी लोग वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में ये कमेंट जरूर कीजिएगा कि आप सभी लोग मेरे साथ हैं या फिर नहीं। साथ में आप सभी लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिएगा। टेलीग्राम ज्वाइन करने के लिए आप हमारे चैनल को सर्च करें exam Guruji by Arvind sir, exam Guruji by Arvind sir या सर्च करके टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइएगा। और यहाँ पर आपको एक अपडेट्स दिखाएँ तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे लिखा है कौन कौन SSC GD 2018 medical fit candidate 14 फरवरी को धरने में सहमत हैं। SSC GD all medical fit joining 2018, SSC GD 2018 joining, SSC GD 2018। और यहाँ पर ये लगाई गई थी पोल, और इस पोल में देखिए सहमत पर कितने कैंडिडेट्स हैं, 75% और काफ़ी देर हो जाएगी इस पर कितने हैं 25%, यानी कि कुल मिलाकर के 100% यहाँ पर पूरे हो चुके हैं। काफ़ी देर हो जाएगी, इसमें से केवल और केवल 25% है, जबकि सहमत हैं ये 75% है। तो आप सभी लोग भी सहमत हो जाइएगा, आपसे मेरा विनम्र निवेदन है। आप सभी लोग 14 फरवरी को जंतर मंतर पर चलने की पूरी पूरी कोशिश कीजिएगा। और आपको बता दें इस भर्ती से संबंधित कोई भी अपडेट्स आती है तो टाइम टू टाइम आपको नोटिफिकेशन मिला करेगी। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में जो बटन आएगा उसे प्रेस कर लीजिएगा ताकि टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और गाइस आपको बता दें जो भी मेडिकल फिट कैंडिडेट्स हैं उन सभी का सिलेक्शन होने के बाद जो है ये हंड्रेड परसेंट तय है कि उन सभी का सिलेक्शन होगा। यह बात बिल्कुल तय हो चुकी है कि सिलेक्शन होना है तो होना है, किसका होना है तो जो मेडिकल फिट कैंडिडेट है उन सभी का होना है, लेकिन होगा तो आप सभी का साथ मिलेगा, तभी इसके बारे में हम सभी लोग कुछ कर सकते हैं। तो आप वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में ये कमेंट जरूर करिएगा कि आप मेरे साथ हैं या फिर नहीं। यदि है साथ तो आप वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दीजिएगा। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, और साथ में आप सभी लोग से मेरा यही विनम्र निवेदन रहेगा कि कृपया चौदह फरवरी को जरूर चलेगा। मैं आपको बता दूं कि मेरे पास एक बच्चे ने कमेंट्स किया था कि क्या आप कह रहे हैं तो क्या आप जाओगे, तो मैं आपको बता दूं कि आप सभी लोग जाएँ चौदह फरवरी को, कहाँ पर, जंतर मंतर पर या न जाएं, मुझे इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है, क्योंकि मैं तो जाऊंगा, क्योंकि वहां पर रहेंगे पैरामिलिट्री फोर्स एसोसिएशन के महासचिव रणवीर सिंह और भी कैंडिडेट्स जिनके सपने अधूरे रह गए हैं फौजी बनने का, वह सभी कैंडिडेट्स वहां पर रहेंगे। अगर आप सभी लोग भी मेरी राय मेरी बात से सहमत हैं तो अपनी राय वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा कि आप मेरे साथ हैं या फिर नहीं। यदि हैं तो all medical field candidate joining ये जरूर लिखिएगा, तथा आप मेरे साथ हैं या नहीं आप ये भी राय जरूर दीजिएगा। तो guys SSC GD constable भर्ती दो हज़ार अठारह की सेकंड लिस्ट से संबंधित कोई भी अपडेट्स आती है तो टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन आपको मिला करेगी, और सभी को वर्दी मिलना ये तो तय हो ही चुका है, और कोई भी अपडेट्स आएगी तो टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन आपको मिला करेगी। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, साथ में इस वीडियो को अपने सभी प्यारे दोस्तों तक शेयर भी कर देना। तो गाइस मिलते हैं दूसरे नए वीडियो में, आपसे लेंगे इजाज़त। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।